अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि जो Imaginary स्टोरीज़ हैं उनका बच्चों की कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे क्या असर होता है और वो बच्चों की थिंकिंग प्रोसेस को, कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को कैसे सपोर्ट करती हैं और हमें ब्रेन थियरीज़ के बारे में क्या बताती है, ताकि हम इसको समझें और बच्चों को सपोर्ट कर सकें। सो, हमारे पास सबसे जो पहला पॉइंट आता है वो ये आता है कि जब आप कोई बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी पढ़ते हैं और आप उस कहानी में फुल इंगेजमेंट होती है और बहुत ही मज़ा आता है, तो बुनियादी तौर पे आप कहानी के सफ़ों को सिर्फ देख रहे होते हैं, आप उसको वर्ड्स को देख रहे होते हैं, उसके ऊपर जो अल्फाज और जुमले लिखे होते हैं वो आपकी नज़रों के सामने होते हैं, पर आपकी इमेजिनेशन में वो कहानी प्रॉपर एक्शन में चल रही होती है। सो, आपको बिल्कुल पता चल रहा होता है कि हीरो कैसा होगा, हीरोइन कैसा होगा, विलन कैसा होगा, इसके अंदर क्या सीन चल रहा है और उसमें क्या टेंशन होगी और लोगों के चेहरे कैसे हैं, उनके कपड़े कैसे हैं, उनका कद कैसा है और उस सीन की इंटेंसिटी क्या है। कई दफ़ा हम कहानी पढ़ के सोचते हैं कि कितना ही मज़ा आए कि कोई इस कहानी पे मूवी बना ले या ड्रामा बना ले तो वो ड्रामा बहुत ही ज़बरदस्त होगा। ये सवाल आपके जहन में क्यों आता है? इसलिए कि आपकी इमेजिनेशन में वो तमाम अल्फाज लफ्ज़ों से चेंज होके सीन बन के चल रहे होते हैं और हम उसको उसकी फुल इंटेंसिटी के साथ इंजॉय कर रहे होते हैं। तो कहानी हमें कहीं ना कहीं इमेजिनेशन में ले जाती है, वर्ड से उठा के हमारी इमेजिनेशन में वो एक रियल करेक्टर, रियल रील की तरह चल रही होती है, मूवी की तरह चल रही होती है। So let's come to the brain theory कि ब्रेन थियरी इसको कैसे सपोर्ट करती है। So we have actually a right hemisphere of brain and left hemisphere of brain. So हमारा जो left side of the brain है वो क्या करता है? हमारा left side of the brain है, it is more analytical and rational side, जिसके अंदर हम जब बात कर रहे होते हैं या रीडिंग कर रहे होते हैं और किसी चीज़ को समझ रहे होते हैं, चाहे वो मैथ्स से रिलेटेड हो, टेक्स्ट से रिलेटेड हो, तो वो हेल्प आउट करता है उसको समझने में। इसकी एनालिटिकल फंक्शंस हैं जिसकी वजह से हम सही रीडिंग कर लेते हैं, सही तरीके से लिख लेते हैं, सही तरीके से हम मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। और हमारा right side of the brain क्या करता है? It is known actually processing of non verbal cues because it is more visual and deal with images than words. So हमारा right side of the brain बुनियादी तौर पे नॉन वर्बल क्यूज़ को uh, एक विजुअलाइज कर देता है। So this is actually a very important function जो कि हमें क्रिएटिविटी की तरफ लेके जाता है और इमेजिनेशन की तरफ लेके जाता है। और उसके अंदर हम बहुत से इंपॉर्टेंट कॉग्निटिव फंक्शन जो है आपस में एम्बेड करके आ, बहुत सी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स करते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर हमारा right side of the brain काम करना बंद कर दे तो लेफ्ट साइड से सारे काम चल जाएंगे। Actually they work together, they complement together, they strengthen together so that we can make a sense जो हम कर रहे हैं, जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम देख रहे हैं।
सो रीडिंग में स्पेशली क्या होता है, अगर वो फिक्शन की किताबें हों तो हमारा right side of the brain जो है वो बहुत अच्छी तरीके से इंगेज करता है और जो आप कहानी में पढ़ रहे होते हैं वो इमेजेस हमारे ब्रेन में चलना शुरू हो जाते हैं। इस तरीके से जो हमारी लैंग्वेज प्रोसेसिंग है वो मज़ीद बेहतर हो जाती है कि आपसे जो ऑथर कहना चाह रहा है वो क्या कहना चाह रहा है और वो कैसे अगर रियलिटी में नज़र आए तो कैसे इमेजेस में मैनिफेस्ट होगा। सो, आपका राइट ब्रेन इसको हेल्प आउट करता है, स्पेशली जब आप इमेजिनरी और फिक्शन कहानियाँ पढ़ रहे हो। Reading does assist the brain to establish a link between written word और मेंटल इमेजेस। डेफिनेटली बच्चों में भी यही लिंक डेवलप करता है कि जो बच्चे पढ़ रहे होते हैं उनकी इमेजिनेशन में उनकी सीक्वेंस, उसका प्रोसेस, उसका सीन सारा चल रहा होता है और इस तरीके से बच्चे जो हैं ज़्यादा जल्दी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल सीखते हैं क्योंकि वो इमेजिन कर सकते हैं कि ये प्रॉब्लम रियलिटी में कैसी नज़र आ रही होगी और वंस यू इमेजिन समथिंग तो आपके लिए बहुत सी चीज़ें जहन में क्लियर हो जाती हैं और आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बेहतर हो जाती हैं। आप प्रॉब्लम की राइट इंटेंसिटी, डायरेक्शन और प्लेस तक पहुंच सकते हैं। Make believe people, places and thing. Reading बुनियादी तौर पे क्या करती है कि आप एक्चुअल लोगों को रीडिंग से समझ सकते हैं और बुनियादी तौर पे जब हम रीडिंग के अंदर जिन करेक्टर्स को पढ़ रहे होते हैं उन करेक्टर्स को हम एक्चुअल लोगों में देख सकते हैं, इन्फर कर सकते हैं, हम उन्हें जनरलाइज कर सकते हैं कि यही करेक्टर्स लोगों में हमें कैसे नज़र आते हैं और हम अपनी ही इमेजिनेशन में एक इमेजिनरी दुनिया बनाते हैं और उसमें भी वो करेक्टर्स होते हैं और हमें फिक्शन गाइड करती है कि वो आपके जो इमेजिनरी फ्रेंड्स हैं और जो आपकी इमेजिनेशन के अंदर दुनिया है उनमें वो कैसे चलेंगे। Reading to children open their eyes to the world that authors have imagined. जब हम फिक्शन कहानियाँ पढ़ते हैं, इमेजिनरी स्टोरीज पढ़ते हैं, तो उसके राइटर ने, उसके ऑथर ने एक पूरी दुनिया क्रिएट की होती है इमेजिनेशन की। ना सिर्फ हम उस दुनिया को देख सकते हैं, उसमें एंटर हो जाते हैं, उसको ऑब्जर्व करते हैं, उसको एंजॉय करते हैं, उसे अंडरस्टैंड करते हैं, बल्कि ये हमें एक इंकरेजमेंट देती है कि जो हमारी अपनी इमेजिनेटिव दुनिया है हम उसके अंदर क्या करेंगे, ये कैरेक्टर्स कैसे चलेंगे। और क्या अहम फ़ायदे हैं इमेजिनरी स्टोरीज़ पढ़ने के। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप बच्चों को जब भी कहानियाँ देते हैं वो कहानियाँ हमेशा उनके स्ट्रेस को रिलीव करती हैं और जैसे ही बच्चों का स्ट्रेस रिलीव होता है वो इंजॉय करते हैं, वो रिलैक्स होते हैं, तो उनका जो imaginative part of the brain है वो और एक्टिव हो जाता है और बच्चे आसानी से एकेडमिक्स काम कर सकते हैं। आप जैसा कि मैंने अभी डिस्कस किया कि बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स जो हैं वो बेहतर होती हैं, बच्चे फैक्ट्स को पढ़ते हैं और अपनी इमेजिनेशन में वो सीन्स को लाते हैं और बेहतर तरीके से क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इमेजिनेशन जो है वो आपकी मेमोरी को शार्प करती है, आपको चीज़ों को याद करने में और फिर उनको रिकॉल करने में मदद देती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉग्निटिव फैक्टर्स हैं जो कि बच्चों को हेल्प आउट करते हैं बाकी सब्जेक्ट्स को समझने में, उनके प्रॉब्लम्स को इमेजिन करके सॉल्व करने में, उनके फैक्ट्स को याद करने में और फिर उसको रिकॉल करने में।